सब्सक्राइब करें Filmy Girlfriend को बेहतरीन मूवीज देखने के लिए।
फिल्म की शुरुआत एक रेगिस्तान के बीच से गुजरती एक ट्रेन से होती है, जिसमें न्यूक्लियर वेपन और कुछ आतंकवादी है। ट्रेन को रोकने और आतंकवादियों को पकड़ने के लिए सैट्स एंटी-टेररिस्ट ग्रुप के हेलीकॉप्टर्स को भेजा गया है। इस आतंकवादी ग्रुप का हेड मेनन है, जो इस पूरे ऑपरेशन को चला रहा है। उन्होंने एक वैज्ञानिक को किडनैप किया है और उससे न्यूक्लियर वेपन का टेस्ट करवा रहे हैं। फिर हमें पता चलता है कि वो वैज्ञानिक कोई और नहीं बल्कि सैट्स टीम का लीडिंग ऑफिसर है, जो अपनी आवाज बदलकर बात कर रहा था। यह ऑफिसर कोई और नहीं बल्कि विजय थलापति का किरदार गांधी है। गांधी अकेले ही पूरे आतंकवादी ग्रुप से भिड़ जाता है। इस बीच आतंकवादियों द्वारा हेलीकॉप्टर पर गोलीबारी की जाती है, जिससे ट्रेन के पिछले डिब्बे में आग लग जाती है। पूरे ट्रेन में आग लग गई है। टीम के अन्य ऑफिसर्स भी ट्रेन में आतंकवादियों से लड़ रहे हैं और उन्होंने कई आतंकवादियों को मार गिराया है, लेकिन मेनन वहां से भागता है। ट्रेन में लगी आग धीरे धीरे इंजन तक पहुंच जाती है। टीम के सदस्य हेलीकॉप्टर में लौटने लगते हैं और गांधी न्यूक्लियर वेपन को सुरक्षित उठाकर हेलीकॉप्टर की तरफ बढ़ता है। जैसे ही ट्रेन में विस्फोट होता है, गांधी अपने बैग में न्यूक्लियर वेपन रखकर हेलीकॉप्टर से बच निकलता है, लेकिन मेनन वहीं फंस जाता है और सबको लगता है कि वो ट्रेन ब्लास्ट में मारा गया है। इधर गांधी की पत्नी अनु को दिखाया जाता है, जो हॉस्पिटल में भर्ती है और उसे एक और बच्चा होने वाला है। उनका पहले से एक बेटा है, जिसका नाम जीवन है और वह पाँच साल का है। गांधी का परिवार एक सुखी परिवार है और चौथा सदस्य जल्द ही आने वाला है। गांधी जो बड़े बड़े आतंकवादी संगठनों से लड़ने से नहीं डरता, वह केवल अपनी पत्नी अनु से डरता है। फिर हम एक पार्टी में देखते हैं कि गांधी अपनी सैट्स टीम के साथ है, जिसमें कल्याण, सुनील, अजय और उनके हेड नजीर सर भी होते हैं। ये टीम न सिर्फ एक एंटी-टेररिस्ट ग्रुप है, बल्कि ये लोग पुराने दोस्त भी है। इसके बाद हमें फिर से अनु हॉस्पिटल में दिखाई जाती है, लेकिन इस बार भी गांधी उसके पास नहीं आ पाता और काम के बहाने से बाहर चला जाता है। अनु सुनील की पत्नी, जो डॉक्टर है, उससे मिलती है और कहती है कि उसे लगता है कि गांधी का किसी और के साथ अफेयर चल रहा है। वह बताती है कि कभी कभी उसने फोन पर दूसरी लड़कियों की आवाजें सुनी है और उसे शक है कि गांधी उसे धोखा दे रहा है। जब गांधी घर आता है तो अनु उसे जमकर डांटती है और पूछती है कि वह कहाँ और किसके साथ था। गांधी सच्चाई बताने की कोशिश करता है कि वह एक सीक्रेट एजेंट है और सैट्स के लिए काम करता है, लेकिन अनु उस पर विश्वास नहीं करती। गांधी उसे किसी भी तरह समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वह मानती नहीं है। आखिरकार गांधी उसे मनाने के लिए कहता है कि उसने उनके लिए थाईलैंड में दूसरा हनीमून प्लान किया है, जिसमें वे अपने बेटे और आने वाले नए सदस्य के साथ जाएंगे। यह सुनकर अनु तुरंत मान जाती है।
फिर गांधी के टीम मेंबर उसे समझाते हैं कि वह अपने परिवार के साथ मिशन पर जाने वाला है, जो खतरनाक हो सकता है। लेकिन गांधी उन्हें भरोसा दिलाता है कि सब ठीक रहेगा, क्योंकि अगर वह नहीं जाएगा तो उसका परिवार टूट सकता है। इसके बाद हम देखते हैं कि गांधी अपने परिवार और टीम के साथ थाईलैंड पहुंच जाता है। वहां वे सब मिलकर बहुत मजे करते हैं और समय बिताते हैं। रात में नजीर सर का कॉल आता है और गांधी को मिशन के शुरू होने की सूचना मिलती है। गांधी और कल्याण एक पब में जाते हैं, जहां उन्हें एक सीक्रेट कोर चुराना होता है। गांधी खिड़की तोड़कर पैराशूट खोलकर निकल जाता है, मानो यह उसके लिए कोई मुश्किल काम ही न हो। लेकिन उसका चेहरा पहचान लिया जाता है और टैक्सी ड्राइवर, जिसे उन्होंने पहले से शूट कर दिया था, वह भी इस बात की गवाही देता है। गांधी फिर टैक्सी भगाता है और दुश्मनों की गाड़ियां उसका पीछा करती है। इसी बीच उसकी पत्नी अनु को पेन शुरू हो जाता है और वह दर्द से तड़प रही होती है। गांधी काफी असहाय महसूस करता है, क्योंकि उसे एक तरफ इन दुश्मनों से लड़ना है और दूसरी तरफ अपनी पत्नी और बच्चे का ध्यान रखना है। वह अनु और अपने बच्चे को एक क्लोकिंग मार्केट में छुपा देता है और खुद दुश्मनों से लड़ता है। जब अनु का पेन बढ़ता है, तब कल्याण आकर दुश्मनों को शूट कर देता है और गांधी से कहता है कि वह अपनी पत्नी को हॉस्पिटल ले जाए। गांधी अनु को हॉस्पिटल में एडमिट करवाता है और बिल भरने के लिए बाहर जाता है। इस दौरान उसका बेटा जीवन उसे बताता है कि उसके पैर में दर्द हो रहा है। गांधी उसे एक जगह बिठाकर बिल भरने जाता है, लेकिन जब वह लौटता है तो जीवन वहां नहीं होता। गांधी पूरे अस्पताल में और उसके आसपास अपने बेटे को ढूंढता है, लेकिन जीवन का कोई पता नहीं चलता। वह अपनी टीम के सदस्यों से मदद मांगता है, लेकिन कोई रास्ता नहीं मिलता। आखिरकार वह पुलिस स्टेशन जाता है, जहां उसे सूचना मिलती है कि एक जगह कुछ बच्चों के जले हुए शव मिले हैं। गांधी वहां पहुंचता है और अपने बेटे के समान एक शव देखता है, जिसकी पहचान पक्की नहीं होती, लेकिन संभावना है कि वह उसका बेटा हो। वह उस गिफ्ट के आधार पर पहचानता है जो उसने बेटे को दिया था। गांधी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि उसे अब अपनी पत्नी को भी जवाब देना है और वह अपने बेटे की मौत का जिम्मेदार खुद को मानता है। गांधी अपनी पत्नी से सब सच बताता है, लेकिन अनु उसे माफ नहीं कर पाती। इस बीच अनु ने एक बेटी को जन्म दिया होता है। समय बीतता है, गांधी सैट्स छोड़ देता है और साधारण जीवन जीने लगता है, जिसमें वह एयरपोर्ट पर लोगों के पासपोर्ट चेक करता है। अनु ने गांधी से सारे संबंध तोड़ दिए हैं और इतने सालों से उससे बात तक नहीं की है। अब अनु और गांधी सिर्फ एक मीडिएटर के जरिए ही थोड़ी बहुत बात करते हैं, जो उनकी बेटी होती है, लेकिन उनके रिश्ते में दूरियां बनी रहती है। गांधी की बेटी अनुसुया एक पार्टी में अपने माता पिता और गांधी के पुराने सैट्स टीममेट्स के साथ जाती है।
पार्टी के दौरान गांधी की बेटी उससे पूछती है कि क्या वह उसे रात को घर छोड़ देगा और गांधी सहमति दे देता है। इस बीच नजीर सर गांधी को समझाते हैं कि वह खुद को दोष देना बंद करे और मॉस्को ऑफिस में एक काम संभाले। गांधी पहले तो हिचकिचाता है, लेकिन अंततः कल्याण और नजीर सर की बात मानकर मॉस्को जाने के लिए तैयार हो जाता है। मॉस्को पहुंचकर गांधी अपनी बेटी से वीडियो कॉल के जरिए संपर्क में रहता है, लेकिन मॉस्को में भारतीय दूतावास के आसपास तनाव बढ़ता है और गांधी स्थिति को संभालने की कोशिश करता है। हिंसा भड़क उठती है और एक गैंग भारतीयों पर हमला करती है। गांधी बीच बचाव करता है और एक व्यक्ति से लड़ाई में उलझ जाता है। वह व्यक्ति बिल्कुल गांधी की तरह ही लड़ता है और जब गांधी उसका मास्क हटाता है तो उसे पता चलता है कि वह लड़का बिल्कुल उसके जैसा दिखता है। गांधी को एहसास होता है कि यह उसका बेटा जीवन है, जिसे उसने वर्षों पहले खो दिया था। जीवन भी गांधी को पहचानने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी यादें धुंधली होती है। जीवन गांधी को बताता है कि वह फैजल गैंग के लिए काम करता है और उसे यकीन है कि अगर वह गांधी के साथ चला गया तो उसे मार दिया जाएगा। गांधी अपने बेटे को समझाता है कि उसे अपने पिता पर विश्वास करना चाहिए और उसके साथ भारत चलना चाहिए। अचानक फैजल गैंग के लोग गांधी और जीवन पर हमला करते हैं। गांधी अपने बेटे को सुरक्षित बचाने के लिए एक बाइक ढूंढता है। गांधी बाइक भगाता है और जीवन पीछे से शूट करता है। जैसे तैसे वे इस स्थिति से बच निकलते हैं और टीम के सदस्य सुनील की मदद से पासपोर्ट तैयार करवाकर भारत लौट आते हैं। गांधी अपने परिवार से जीवन को मिलवाता है। गांधी की पत्नी अनु अपने बेटे को देखकर भावुक हो जाती है और गांधी को माफ कर देती है। परिवार एक साथ खुशहाल जिंदगी बिताने लगता है। इसके बाद गांधी का साथी नजीर एक ट्रेन से पहले कॉल करके बताता है कि उसके पास कुछ अहम जानकारी है, लेकिन उसके कॉल को ट्रेस किया जाता है और एक हेलमेट पहनने वाला व्यक्ति अजर पर हमला करता है। मेट्रो में गांधी और अजर उस व्यक्ति का सामना करते हैं। लड़ाई के दौरान गांधी को पता चलता है कि वह व्यक्ति गांधी का ही बेटा जीवन है, जो अब मेनन के प्रभाव में है। कहानी फ्लैशबैक में जाती है, जहां मेनन, जो ट्रेन ब्लास्ट में अपने परिवार को खो चुका था, बदला लेने की योजना बनाता है। उसने गांधी के बेटे जीवन को हॉस्पिटल से किडनैप किया था और उसे इस तरह से पाला कि वह अपनी असली पहचान भूल गया। मेनन ने जीवन को यह विश्वास दिलाया कि वही उसका असली पिता है और गांधी उसका दुश्मन है, जिसने मेनन के परिवार को मारा। मेनन ने गांधी के खिलाफ उसे तैयार किया था ताकि वह अपने असली पिता से बदला ले सके। जीवन के प्लान के तहत वह अपने पिता और अन्य टीम मेंबर्स को कंटेनर के जरिए भारत लाता है, लेकिन कंटेनर को नेवी द्वारा पकड़ लिया जाता है। नेवी के एक अधिकारी सुनील की बेटी को किडनैप करके जीवन कंटेनर को छुड़वाता है और बाद में सुनील की बेटी को मार देता है। गांधी सभी सुराग जोड़कर यह समझ जाता है कि उसके बेटे जीवन की वापसी के बाद ही घटनाएं शुरू हुई थी। उसे यकीन हो जाता है कि जीवन ही मुख्य दोषी है। जब गांधी जीवन को गिरफ्तार करने की कोशिश करता है तो जीवन उसे घायल कर देता है।
जब गांधी को होश आता है तो वह खुद को और अपनी पत्नी को एक जगह बंधा हुआ पाता है। उसके सामने मेनन खड़ा होता है, जो उसे बताता है कि जीवन उससे नफरत करता है और उसने गांधी को खत्म करने का संकल्प लिया है। गांधी मुस्कुराते हुए कहता है कि उसने पहले ही मेनन के हर कदम का अनुमान लगा लिया था। असल में गांधी ने ही सब कुछ जानबूझकर होने दिया ताकि वह मेनन के प्लान को उजागर कर सके। इसके बाद गांधी की सैट्स टीम मेनन पर हमला करती है और उसे पकड़ लेती है। दूसरी ओर जीवन ने स्टेडियम के सिक्योरिटी चेंबर का एक्सेस हासिल कर लिया था और वहां के गार्ड्स को मार दिया था। उसने पूरा एक्सेस अपने कब्जे में कर लिया था, लेकिन गांधी अपनी टीम के साथ वहां पहुंचता है। गांधी मेनन को बंदूक की नोक पर पकड़कर थप्पड़ मारता है, जिससे जीवन गुस्से में आ जाता है, लेकिन कुछ कर नहीं पाता। मेनन जीवन को याद दिलाता है कि उसे अपना मकसद नहीं भूलना चाहिए और स्टेडियम को उड़ाने की बात करता है। जीवन डेटोनेटर तक पहुंचने की कोशिश करता है, लेकिन गांधी उससे पहले वहां पहुंच जाता है। दोनों के बीच जबरदस्त हाथापाई होती है। गांधी अपने बेटे को समझाने और एक मौका देने की कोशिश करता है, लेकिन जीवन मेनन के बहकावे में इतना आ चुका था कि वह किसी भी कीमत पर अपना प्लान पूरा करना चाहता था। गांधी, जो एक जिम्मेदार अधिकारी भी है, जानता है कि लाखों लोगों की जान बचाने के लिए उसे सही फैसला लेना होगा। आखिरकार गांधी अपने बेटे को शूट कर देता है और लाखों लोगों की जान बचा लेता है और यह मूवी यहीं खत्म हो जाती है।